ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट कैसे लिखी जाती है और उसको स्मार्ट का जो असूल है पांच पॉइंट्स का, उसके अगेंस्ट आप कैसे एनालाइज करते हैं, कैसे जजमेंट करते हैं कि आपका ऑब्जेक्टिव क्लियरली लिखा हुआ है या नहीं। उससे अगला स्टेप है कि हर ऑब्जेक्टिव को हमें फिर ब्रेक डाउन करना पड़ता है रिसर्च क्वेश्चंस में या हाइपोथेसिस में। यहाँ एक छोटी सी डिस्टिंक्शन कर लेनी चाहिए। हाइपोथेसिस के बारे में डिटेल में हम इसके बाद पढ़ रहे हैं, लेकिन आप जब भी किसी ऑब्जेक्टिव को ब्रेक डाउन करेंगे तो या रिसर्च क्वेश्चन में करेंगे या हाइपोथेसिस में करेंगे। रिसर्च क्वेश्चन अमूमन उन चीज़ों के बारे में बनाए जाते हैं जिनमें इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स का इस्तेमाल नहीं होता। ऐसे तमाम चीज़ें जिन पे आपको डाटा कलेक्ट करना हो या कोई नतीजा अखज़ करना हो और उनकी नौइयत जो है वो डिस्क्रिप्टिव है, यानी आप दो चीज़ों का कंपैरिजन नहीं कर रहे, उनका रिलेशन नहीं देख रहे, बल्कि उनमें से हर एक के एक्सटेंट को, उसके होने को असेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम कहते हैं कि ये इन्फ्रेंशियल नहीं है, ये डिस्क्रिप्टिव है। तमाम वो आपके ऑब्जेक्टिव्स के वो हिस्से जिनका ताल्लुक डिस्क्रिप्टिव पार्ट से होता है उनके लिए अमूमन रिसर्च क्वेश्चन लिखे जाते हैं, और जिन चीज़ों का ताल्लुक इन्फ्रेंस निकालने से होता है उनके बारे में हाइपोथेसिस बनाए जाते हैं। हाइपोथेसिस की डिटेल हम इसके बाद आने वाले मॉड्यूल्स में देखेंगे। यहाँ इस स्लाइड पे आपको ये समझाना मकसद है कि ऑब्जेक्टिव्स को फिर फर्दर प्रैक्टिकली उनके बारे में एविडेंस कलेक्ट करने के लिए हम फर्दर ब्रेक डाउन करते हैं ईदर रिसर्च क्वेश्चंस में या हाइपोथेसिस में। सो, अगर आप देखिए कि हमारा फ़र्ज़ कर लें रिसर्च का एम था to assess the effect of public schools organizational culture on teacher commitment, जो टॉपिक हम पहले से लेके चल रहे हैं पिछले मॉड्यूल से, ये वही टॉपिक है। अब जब मैंने इसको ब्रेक डाउन किया था तो यही ऑब्जेक्टिव पहले मैंने आपको पिछले मॉड्यूल में लिखा हुआ दिखाया था, a study into impact of ethical behaviour of school leaders on the level of teachers motivation in early career. अब यहाँ इसको देखिए, हमने अर्ली कैरियर तक महदूद किया, हमने एथिकल बिहेवियर्स तक महदूद किया, और हमने स्कूल लीडर्स जो थे वो हमने बेसिकली हेड टीचर्स हैं जो स्कूल के, उनको कहा, और टीचर मोटिवेशन तक हमने लिमिट कर दिया जो हमारा टीचर कमिटमेंट वाला वेरिएबल था। अब मुझे इस बात के बारे इसको एड्रेस करने के लिए फर्दर इसको स्प्लिट करना होगा, और मैं सिर्फ एक चीज़ को स्प्लिट करता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी से समझ आए। हमने एथिकल बिहेवियर्स जो कहा था वहाँ पे, अगर हम उसको स्प्लिट करके देखें तो एथिकल बिहेवियर्स के आगे इंडिकेटर्स होते हैं जिनसे हम फैसला करते हैं कि बिहेवियर एथिकल है या नहीं। तो मुझे फ़ैसला करना होगा कि एथिकल बिहेवियर्स जब मैं कहता हूँ तो कौन कौन सी चीज़ों को मेज़र करूँगा तो कहूँगा कि ये एथिकल बिहेवियर है टीचर का या हेड टीचर का। उनमें सिर्फ तीन मैंने लिस्ट की हैं, ये तीन एग्जॉस्टिव नहीं है, इसके अलावा भी हो सकती हैं। और ये बातें आपको लिटरेचर रिव्यू से पता चलता है कि आपने जब एथिकल बिहेवियर को एज ए वेरिएबल लिया तो उस वेरिएबल के आगे फिर इंडिकेटर्स कौन कौन से आप सेलेक्ट करते हैं। तो अगर मैं मुख्तसर आपको ये बताऊं कि हमारा सीक्वेंस क्या बना, तो हमारे टाइटल में या हमारे स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम में वेरिएबल था टीचर कमिटमेंट। टीचर कमिटमेंट के आगे मल्टीपल सब वेरिएबल्स थे, उनमें से हमने एक उठाया एथिकल बिहेवियर, और फिर एथिकल बिहेवियर को जब मेजर करने की बात आएगी तो उसके आगे फिर उसके इंडिकेटर्स निकालेंगे हम, और उनमें से मैंने तीन इंडिकेटर तीन Research Questions में एड्रेस किए हैं। इसका कतन ये मतलब नहीं है कि एथिकल बिहेवियर के सिर्फ तीन ही सब इंडिकेटर्स होते हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। ये सिर्फ समझाने के लिए तीन लिए, और फिर उनको उन तीनों के बारे में मैंने इंफॉर्मेशन क्या लेनी है, डाटा कौन सा कलेक्ट करना है। तो पहला सवाल उसका मैंने बनाया, what language is used by the head teacher while addressing teachers. देखिए दो तीन बातें इसमें क्लियर हुई। स्कूल लीडर कौन है? हेड टीचर है, कन्फाइन कर दिया उसको, फोकस कर दिया, लिमिट कर दिया उस बात तक। टीचर्स के बारे में डाटा लेना है, ये हमने कर दिया कि मोटिवेशन जिनकी चेक होनी है वो टीचर्स हैं, तो टीचर्स के साथ मुतल्लिका बात है कि हेड टीचर का एथिकल बिहेवियर उन टीचर्स के साथ कैसा होता है। सो एथिकल बिहेवियर में पहली चीज़ क्या देखी कि हेड टीचर क्या लैंग्वेज यूज़ करता है जब उनको एड्रेस कर रहा होता है। दूसरी बात हमने कहा कि which appreciation strategies are practised. Ethical behaviours में ये है कि आप अपने कुलीग्स के काम को अप्रिशिएट करते हैं तो हम कहते हैं ये एथिकल बिहेवियर का का इंडिकेटर है। सो, अगले सवाल में पूछा कि हेड टीचर कौन सी एप्रिसिएशन की स्ट्रेटजीज यूज़ करता है, और तीसरा उसका इंडिकेटर रखा कि वो कितनी फेयरली हैंडल करता है वर्क प्लेस पे जो इश्यूज हो जाते हैं टीचर्स के दरमियान। सो लैंग्वेज का यूज़, एप्रिसिएशन स्ट्रेटजीज और fairness towards dealing with issues at work place, ये तीन हमने कहा कि इंडिकेटर्स हैं। अगर इन पे हम डाटा कलेक्ट कर लें हेड टीचर का तो हम समझ सकते हैं कि उसका रवैया एथिकल है या नहीं है। और एथिकल रवैया देख लें और इसके साथ और बाकी सब कंस्ट्रक्ट देख लें तो हमें उनकी टीचर कमिटमेंट का सॉरी लीडरशिप स्टाइल का पता चल जाएगा, उससे ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर का पता चल जाएगा। सो ये देखिए इन तमाम चीज़ों में एक सीक्वेंस है। सो अब मैंने एक ऑब्जेक्टिव की स्टेटमेंट को इम्पैक्ट ऑफ एथिकल बिहेवियर्स को तीन सवालों में ब्रेक डाउन कर दिया, और ये तीन सवालों का जब मुझे जवाब मिल जाएगा तो इनके कलेक्टिव जवाब से फिर मैं इस ऑब्जेक्टिव के अचीव होने का फ़ैसला करूँगा। और इस ऑब्जेक्टिव और दूसरे जो मैंने ऑब्जेक्टिव बनाए होंगे उन सारे ऑब्जेक्टिव्स के हासिल हो जाने से या एड्रेस हो जाने से मैं अपने रिसर्च का जो मैंने स्टेटमेंट लिखा हुआ था देखूंगा कि वो कितनी एड्रेस हो गई है। तो आप देखिए कि एक सीक्वेंस में हम चीज़ों को बनाते हैं और उसी सीक्वेंस में बाद में इनको कंसोलिडेट करके जवाब दे देते हैं। सो इस तरीके से आप ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट को Research Questions में ढाल सकते हैं या उसका ये असूल होगा। और हर ऑब्जेक्टिव के ज़रूरी नहीं कि सारे Research Questions ही लिखे होंगे, एक ऑब्जेक्टिव के अगेंस्ट चंद एक Research Questions और चंद एक आप उसके अंदर हाइपोथेसिस भी लिख सकते हैं। अगर उसके अंदर कोई रिलेशनशिप या कोई डिफरेंस की चीज़ इन्वॉल्व है तो आप उस सूरत में उसके आगे हाइपोथेसिस भी लिख सकते हैं। सो ये बहुत मुमकिन है कि हर ऑब्जेक्टिव के आगे उसकी स्टेटमेंट ऑफ Research Questions और स्टेटमेंट ऑफ हाइपोथेसिस दोनों लिखी हुई हों या दोनों में से कोई एक लिखी हुई हो, depending upon the nature of objective of your study.